कि एक सर्वर का तो मेरा IP एड्रेस है यहां पर 14.0014 ठीक है यह मैं दिखा लेता हूं आपको यहां पर लोकली ते कनेक्शन से अधर देखे हैं यहां के डीटेल में कि इतना IP आ रहा है 14.0014 ठीक है एक दूसरे सर्वर में जाते हैं उसा IP address चेक कर लेते हैं क्या चेकर से अबसा चेंडर चेक करते हैं nc.ca.cps जो इसके नेट्रों कनेक्शन से चेंडर चेक करते हैं तो इसका IP कितना है 10.003 ठीक है अमें पास दो IP हैं 10.003 एक 14.0014 डोनों को आँ कनेक्शना चाहते हैं तो इसके लिए हम क्या करेंगे पहले हम फ़र्ट सर्वर पर जाते हैं चाट में जाएंगे admin tools server manager और सब्सक्राइब लाइश में routing and remote access service को on करेंगे कैसे हम करेंगे add roles पर जाते हैं ठीक है next करेंगे यहां पर select करते हैं network quality and access services इसके अंदर यहां पर select करते हैं routing and remote access services next install करेंk यहां से इस्टाब राउटें गया राउटें कर में झाकर से दूसरे मचीन में भी जाके इस्टाब गते हैं तो बोद में दिए meaningful server like and extract करते हैं जाहां से और आपर भी हम routing and remote access service इंस्टॉल गनेगी अपर पर्स server में देखते हैं आपर service इंस्टॉल हो चुगी है तर इसके बाद start पर जाते है admin tools routing and remote access पर जाते है इस routing and remote access पर इस राउटing and remote access पर इस server ने जाएं फिर right click करते है configure and enable routing and remote access next करते है custom configuration next land routing next finish करते हैं कि हमाद service इसी start कर जाते हैं आपको start service दूसरे server पर आ जाते हैं जहांसार इसमार फ्लाइक पर रहे हैं फिर दिखाते हैं नाइड रोल्स के क्लिट करते हैं next करते हैं network policy and access services next routing and remote access services next करहें इस रॉपगे करते हैं close close के बाद इसमें close करते हैं start पर आते हैं admin tool routing and remote access right check करते हैं server name पर configure and enable routing and remote access next custom configuration next command routing next finish part service तर पर हम खाले server पर आ जाते हैं service start करने के बाद third server पर जिसके इंडर 14 00 14 IP address पर उसके routing and remote access पर जाते हैं आपर static route का option होगा IP version 4 पर right check करके new static route पर जेते हैं और destination का address आते हैं destination का address आते हैं destination मुझे किसे connect होना है N000 के पूले network के connect होना है उसका subnet math के है 25500 ठीक है gateway क्या है यानि कि मेरे अपने network का IP address network card का जिसके तूँ मेरे data travel कर रहा है different network के different network होगा destination उसी का subnet card gateway मेरे अपने server का IP address लिखने के पाद ok कर देना जहां पर यह static route कर लिया first server के अंदर second server पर जाते हैं यह वारा black server आ गया यह second server है इसके अंदर IP version 4 पर right click next sign करते static route पर right click करते new static route जहां पर हमारा destination हो जाएगा 14 का network के यहां डालेंगे 14000 उसका subnet mask डालेंगे 25500 तब gateway डालेंगे 10 003 इसका IP address का 3 अपका 3 था 10 003 इसके 10 003 डाल दिया static route में यहां पर entry आगी इसके अब मैं यहां से string कर आता हूं 14 0014 इसके रिप्लाई आगया यहां की routing होगी इसके अब मैं scripted first server के जाता हूं यहां से string कर आता हूं 10 003 वाइक रसा जोनों जालेंगे इसके हर्फ से इसके राउटिंग राउटिंग होगी और 2008 server में फिरफ static routing होती है OSPR खता दिया OSPR फिरफ आपका 2003 server में था अब काश कर जाए तक physically server को यूज करते हैं physically routers होते हैं इसको यूज करते हैं इसके राउटिंग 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 करते हैं इसके राउटिंग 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 राउट टें दाव में एक सतने वाब को बन जुर खाय से चल्गे मोग कहाल जुछ डिल स्की के बात स्कारे है मैं इस बात लिच समारह अच इन आधिh के बातीần सब्गे या चको और पूँ स्क्करते हुआ, 1001 को uन रफ्लाइ आगया आप अप ट्रेड से जाते हुआ करते हैं 1001 को त्रिंख करने हो यह देख ठीट कीजना है इसीरे में पहुत भूम जात है और पूजिए राउटिकेश डों सब्सक्राम scope सब्सक्राइब के लिए सब्सक्राइब इस जाँ है धन्स प्रोग दिए